नमस्कार साथियों, मैं Deepankar Raj आप सभी का फिर से अपने इस उत्तराखंड कंपटीशन एग्जाम के चैनल पर स्वागत करता हूँ और आप सभी को आपकी आने वाली सभी परीक्षाओं के लिए शुभकामनाएँ देता हूँ। मैं अपने निजी कार्यों में व्यस्त रहने के कारण आपके सामने रेगुलर वीडियो नहीं ला पा रहा हूँ, लेकिन मैं जैसे ही फ्री होऊंगा मैं कोशिश करूँगा कि मैं आपके सामने रेगुलर आपको ज्ञानवर्धक और आपकी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए उपयोगी वीडियो आपके सामने लाता रहूँ। आज मैंने जो टॉपिक चुना है वो उत्तराखंड के इतिहास से चुना है। उत्तराखंड का इतिहास, जिसमें हम प्रागैतिहासिक काल हम पढ़ चुके हैं और उसके बाद आद्य ऐतिहासिक काल और शिलालेखों पर भी मैं एक वीडियो अपलोड कर चुका हूँ। तो आज मैंने ऐतिहासिक काल को चुना है, तो इसके बारे में हम जानेंगे। तो ऐतिहासिक काल में सबसे पहले हम कुनिंद शासकों के बारे में जानकारी लेंगे। तो इसके बारे में हम देखेंगे। देखिए, विभिन्न ऐतिहासिक स्रोतों से ज्ञात होता है कि कुनिंद जाति उत्तराखंड पर शासन करने वाली प्रथम राजनीतिक शक्ति थी। देखिए, बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है कि उत्तराखंड पर शासन करने वाली जो प्रथम राजनीतिक शक्ति थी वो कुनिंद शासक ही थी। ठीक है, तो उत्तराखंड पर शासन करने वाली प्रथम राजनीतिक शक्ति कुनिंद थी। ठीक, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ठीक है, महत्वपूर्ण पॉइंट है ये। ये कुनिंद शब्द को आप ध्यान रखें, ये महत्वपूर्ण पॉइंट है। उत्तराखंड पर शासन करने वाली प्रथम राजनीतिक शक्ति कुनिंद जाति थी। इसके बाद देखते हैं, उत्तराखंड के पहाड़ी क्षेत्रों में लगभग तीसरी चौथी ईस्वी तक इनका शासन रहा। यानी विभिन्न ऐतिहासिक स्रोतों से ये ज्ञात होता है कि कुनिंद जाति उत्तराखंड पर शासन करने वाली प्रथम राजनीतिक शक्ति थी तथा उत्तराखंड के पहाड़ी क्षेत्रों में लगभग तीसरी से चौथी ईस्वी तक इनका शासन रहा। ठीक है, तो यहाँ आपके दो क्वेश्चन बन रहे हैं कि उत्तराखंड पर शासन करने वाली प्रथम राजनीतिक शक्ति किसे माना जाता तो वह है कुनिंद जाति, कुनिंद शासक। और इन्होंने कब तक राज्य किया, तो कहाँ राज्य किया, पहाड़ी क्षेत्रों पर लगभग, और कब तक किया, तीसरी से चौथी ईस्वी तक इनका शासन रहा।
आगे चलते हैं। देहरादून के पास यमुना और टोंस नदियों के संगम पर स्थित कालसी नामक स्थान से प्राप्त अशोककालीन अभिलेख में इस क्षेत्र के निवासियों के लिए पुलिंद और इस क्षेत्र के लिए अपरांत शब्द प्रयुक्त हुआ किया गया है। ठीक है, इस अभिलेख से ऐसा लगता है कि प्रारंभ में कुनिंद लोग मौर्यों के अधीन थे। देखिए यहाँ पर एक पॉइंट देखिए आप कि जो देखिए जो कालसी अभिलेख है वो अशोक से संबंधित है, ठीक, और ये देहरादून के पास यमुना और टोंस नदियों के संगम पर स्थित है, ठीक है। और इस कालसी अभिलेख में यहाँ के निवासियों के लिए पुलिंद शब्द और इस क्षेत्र के लिए अपरांत शब्द प्रयुक्त किया गया है। आप पुलिंद का आप कुछ पुलिंद को आप कुलिंद से भी आप इसका कनेक्शन कर सकते हैं कि जैसे कुनिंद को ही पुलिंद कहा गया हो या उसको एक अलग शब्द के रूप में कहा गया हो या अलग अर्थ के रूप में या अलग विचार के रूप में, तो अलग वंश के रूप में, तो कुलिंद का आप साम, साम्य आप पुलिंद से बिठा सकते हैं। यहाँ पर पुलिंद शब्द का साम्य कुलिंद से बिठाया जा सकता है। तो यहाँ के निवासियों के लिए पुलिंद और इस क्षेत्र के लिए अपरांत शब्द का शब्द प्रयुक्त किया गया है। इस अभिलेख से ऐसा लगता है कि प्रारंभ में कुनिंद लोग मौर्यों के अधीन थे। देखिए, अशोक मौर्य वंश का शासक था और जहाँ जहाँ उनका का शासक था वहाँ से अशोककालीन अभिलेख प्राप्त होते हैं। क्योंकि देहरादून के कालसी नामक स्थान से भी अशोककालीन अभिलेख प्राप्त हुआ है, जो ये सिद्ध करता है कि इस क्षेत्र पर अशोक का शासन था और इस क्षेत्र में उस समय कुलिंद जाति राज्य कर रही थी या पुलिंद जो भी है पुलिंद जाति राज्य कर रही थी। तो ऐसा इससे इस अभिलेख से ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि जो प्रारंभ में कुनिंद लोग थे वे मौर्यों के अधीन थे, अर्थात अशोक अशोक व अन्य मौर्य शासकों के अधीन थे। आगे चलते हैं। अब हम कुनिंद वंश के कुछ शासकों के बारे में देखेंगे। कुनिंद वंश का सबसे शक्तिशाली शासक अमोघभूति था। ठीक है, याद रखिएगा, अमोघभूति। कुनिंद वंश का सबसे शक्तिशाली शासक अमोघभूति था। इसकी रजत एवं ताम्र मुद्राएँ पश्चिम में ब्यास से लेकर अलकनंदा तक तथा दक्षिण में सुनेत तथा बेहत तक प्राप्त हुई हैं। ठीक है, इन मुद्राओं के अग्रभाग पर देवी तथा मृग का अंकन तथा प्राकृत में राज्ञ कुनिंदस अमोघभूतिस महरजस महरजस अंकित है। ठीक है, तो आप यहाँ पर देखिए कि कुनिंद वंश का जो सबसे शक्तिशाली शासक था वो अमोघभूति था और इसकी जो रजत एवं ताम्र मुद्राएँ पश्चिम में ब्यास से लेकर अलकनंदा तक तथा दक्षिण में सुनेत तथा बेहद तक प्राप्त हुई हैं, जो ये सिद्ध करते कि इस क्षेत्र पर अमोघभूति का शासन रहा है, रहा होगा। इन मुद्राओं के अग्रभाग पर देवी तथा मृग का अंकन तथा प्राकृत में राज्ञ कुनिंदस अमोघभूतिस महरजस अंकित है। ठीक है, इन मुद्राओं की पहचान अमोघभूति की अमोघभूति द्वारा प्रचलित मुद्राओं के रूप में की गई है, जो ये प्रमाणित करते कि जहाँ जहाँ से ये मुद्राएँ प्राप्त हुई हैं वहाँ वहाँ तक अमोघभूति के शासन को ये उसके शासन क्षेत्र को प्रमाणित करती हैं कि वहाँ वहाँ तक अमोघभूति का शासन रहा होगा। आगे चलते हैं। प्रथम सदी ईस्वी पूर्व में अमोघभूति की मृत्यु के बाद शकों ने, देखिए शकों ने, शकों ने, ठीक, शकों ने, शक, शकों ने इनके मैदानी प्रदेशों पर अधिकार कर लिया। ठीक है, जो शक जाति थी, शक जो प्रथम सदी ईस्वी पूर्व में, जब तक अमोघभूति के काल में एक छत्र राज्य अमोघभूति का रहा, लेकिन अमोघभूति की मृत्यु प्रथम सदी ईस्वी पूर्व में हो जाने के कारण शकों ने इनके मैदानी प्रदेशों पर अधिकार कर लिया, क्योंकि नेतृत्व जब कमज़ोर पड़ जाता है तो बाह्य शक्तियाँ फिर हावी होने लगती हैं, तो शकों ने इनके मैदानी क्षेत्रों पर आक्रमण करके उन पर अपना अधिकार कर लिया। अब देखिए शकों के यहाँ राज्य के क्या प्रमाण हैं। देखिए कुमाऊं क्षेत्र में शक संवत का प्रचलन तथा सूर्य मूर्तियों एवं मंदिरों की उपस्थिति शकों के अधिकार की पुष्टि करती है। देखिए एक तो शक संवत जो कि शक शकों ने ही चलाया, उसका प्रचलन कुमाऊं क्षेत्र में है, और इसके अलावा यहाँ जो सूर्य मूर्तियाँ और सूर्य मंदिर, सूर्य मूर्तियाँ और सूर्य मंदिर मिलते हैं, उनसे भी यहाँ शकों के अधिकार की पुष्टि होती है, क्योंकि सूर्य पूजा और सूर्य मूर्तियों की पूजा शकों में प्रचलित थी।
अल्मोड़ा के कोसी के पास स्थित कटारमल सूर्य मंदिर विशेष रूप से प्रसिद्ध है। देखिए, अल्मोड़ा जनपद में कोसी के पास कटारमल नामक स्थान पर एक सूर्य मंदिर स्थित है, जो कि काफ़ी पर्यटन की दृष्टि से भी महत्वपूर्ण है और ऐतिहासिक दृष्टि से महत्वपूर्ण है, जो कि यहाँ शकों के राज्य होने की पुष्टि करता है और शकों के ऐतिहासिक जानकारी का स्रोत है। आगे चलते हैं। अल्मोड़ा से प्राप्त कुनिंद मुद्राओं पर, ठीक है, अल्मोड़ा से प्राप्त कुनिंद मुद्राओं पर आसेक, गोमूत्र, हरदत्त, शिवदत्त आदि राजाओं के नाम अंकित हैं। ठीक, तो जो कुनिंद मुद्राएँ मिली हैं अल्मोड़ा से, उनमें कुछ राजाओं के नाम अंकित हैं, क्योंकि मुद्राओं पर राजाओं के नाम अंकित होते थे, जिससे हर राजा अपने नाम की मुद्राएँ अपने नाम की मुद्राएँ चलाता था, तो इससे उसके एक छत्र राज्य की का प्रभाव जनता पर होता था। तो अल्मोड़ा से प्राप्त कुनिंद मुद्राओं पर आसेक, गोमूत्र, हरदत्त, शिवदत्त आदि राजाओं के नाम अंकित हैं, जो कि यहाँ कुनिंद शासकों के राज्य होने की पुष्टि करते हैं। आगे चलते हैं। देखिए, जब भी अभी हम कटारमल के सूर्य मंदिर की चर्चा हमने की, तो ये कटारमल का सूर्य मंदिर है। आप देखिए, ये कटारमल सूर्य मंदिर, तो ये है काफ़ी प्राचीन मंदिर है और ये कोसी अल्मोड़ा में स्थित है। कोसी अल्मोड़ा, कोसी अल्मोड़ा में स्थित है और शकों द्वारा निर्मित है, शकों द्वारा निर्मित, ठीक है, शकों द्वारा निर्मित है और ऐतिहासिक दृष्टि से और पर्यटन की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। और शकों शकों के अस्तित्व का, शकों के अस्तित्व का महत्वपूर्ण स्रोत, का प्रमुख स्रोत प्रमुख स्रोत, ठीक है। तो कटारमल का ये मंदिर अल्मोड़ा जनपद के कोसी नामक स्थान पर स्थित है और सूर्य देवता को समर्पित है। महत्वपूर्ण बिंदु है, ये सूर्य देवता को समर्पित है, सूर्य देवता को समर्पित, सूर्य देवता को समर्पित, ठीक है। तो यहाँ पर से काफ़ी पॉइंट बन रहे हैं। जो कटारमल का सूर्य मंदिर है अल्मोड़ा जनपद कोसी नामक स्थान पर, अल्मोड़ा जनपद के कोसी नामक स्थान पर ये स्थित है, सूर्य देवता को समर्पित है। अल्मोड़ा के कोसी नामक स्थान पर स्थित सूर्य देवता को समर्पित है, शकों द्वारा निर्मित है और शकों के अस्तित्व का प्रमुख स्रोत है। कहाँ? अल्मोड़ा, कुमाऊं, कुमाऊं में शकों के अस्तित्व का प्रमुख स्रोत कुमाऊं में, ठीक है, कुमाऊं प्रदेश में, ठीक है। तो ये जो सूर्य मंदिर है अल्मोड़ा जनपद में कोसी नामक स्थान पर स्थित है, सूर्य देवता को समर्पित है, शकों द्वारा ये निर्मित है, शकों के अस्तित्व का प्रमुख स्रोत है कुमाऊं प्रदेश में, ठीक। तो इससे भी शकों के बारे में काफ़ी ऐतिहासिक जानकारी मिलती है। आगे चलते हैं हम। देखिए अब जो ये कटारमल का, ये भी कटारमल का सूर्य मंदिर ही है, जरा अग्रभाग से इसको एक दूसरे तरीके से लिया गया है। कटारमल सूर्य मंदिर अग्रभाग से लिया गया है। देखिए जो शक जाति थी वो सूर्य की उपासक थी और इसलिए इसी सूर्य देवता से को समर्पित मंदिरों का निर्माण शक जाति ने उत्तराखंड में किया है, उत्तराखंड के विभिन्न भागों में किया है। उत्तराखंड के कई विभिन्न भागों से सूर्य मंदिर प्राप्त हुए हैं, जो कि ये प्रमाणित करते हैं कि उत्तराखंड के एक बड़े भाग पर शकों का शासन था और शकों ने काफ़ी समय तक यहाँ राज्य किया। तो ये सूर्य कटारमल का जो सूर्य मंदिर अग्रभाग से लिया गया है, जिसकी चर्चा हम पहले कर चुके हैं और ये अग्रभाग से ये लिया गया है। आगे चलते हैं। अब देखिए, ये कुषाण काल के अवशेष हैं जो कि ऋषिकेश से प्राप्त हुए हैं। कुषाणकालीन भवनों के अवशेष हैं जो कि ऋषिकेश से प्राप्त हुए हैं। कुषाणकालीन अवशेष, कुषाणकालीन अवशेष जो कि ऋषिकेश से प्राप्त हुए हैं, ऋषिकेश से प्राप्त, जो कि उत्तराखंड में कुषाणों के अस्तित्व को प्रमाणित करते हैं। ठीक है, जिन्होंने कुषाण जाति ने भी यहाँ शासन किया शकों के बाद। आगे चलते हैं। अब हम आते हैं, देखिए शकों के बाद जो पॉइंट मैं अभी डिस्कस कर रहा था, शकों के बाद, शकों के बाद प्रथम सदी के उत्तरार्ध में राज्य के तराई वाले भाग पर कुषाणों ने अधिकार कर लिया। देखिए मैंने जो अभी चर्चा की थी कि शकों के बाद प्रथम सदी के उत्तरार्ध में राज्य के तराई वाले भाग पर कुषाणों ने अधिकार कर लिया। वीरभद्र ऋषिकेश, वीरभद्र ऋषिकेश, मोरध्वज कोटद्वार के पास और गोविषाण काशीपुर से पर्याप्त मात्रा में कुषाणकालीन अवशेष मिले हैं। तो कुषाणकालीन अवशेष कहाँ से मिले हैं? एक तो ऋषिकेश से मिले हैं, जिसकी चर्चा हम पहले कर चुके हैं, ऋषिकेश से कुषाण कुषाणकालीन अवशेष मिले हैं। इसके बाद मोरध्वज से, मोरध्वज कोटद्वार के पास से मिले हैं और गोविषाण काशीपुर से पर्याप्त मात्रा में कुषाणकालीन अवशेष प्राप्त हुए हैं, जो कि यहाँ कुषाणों के अस्तित्व की पुष्टि करते हैं। कुषाणों के पतन के समय यहाँ कुछ नहीं, कुछ नए राजवंश, देखो ये नए राजवंश, नए, हाँ, कुषाणों के पतन के समय यहाँ कुछ नए राजवंश जैसे गोविषाण, काशीपुर, कालसी, गोविषाण, काल, काशीपुर, कालसी व लाखामंडल स्था लाखामंडल में स्थापित हुए और साथ ही कुणिंद भी कुछ क्षेत्रों पर शासन करते रहे।
देखिए, ये सभी राजा अलग-अलग स्थानों पर एक साथ शासन करते रहे। कुषाणों के पतन के समय कुछ नए राजवंश जैसे गोविषाण काशीपुर में, कालसी और लाखामंडल में स्थापित हुए और साथ ही कुणिंद भी कुछ क्षेत्रों पर शासन करते रहे। आगे चलते हैं। कुणिंदों के समकालीन योग्य शासकों की मुद्राएँ जौनसार भावर, देहरादून तथा कालोडांडा पौड़ी से मिली हैं, जो कि उनके शासन की पुष्टि करते हैं। देखिए, तो कुणिंदों के समकालीन योग्य शासकों की मुद्राएँ एक तो जौनसार भावर से मिली हैं देहरादून, और कालोडांडा पौड़ी से मिली हैं, कालोडांडा पौड़ी से और जौनसार भाबर देहरादून से मिली हैं, जो कि उनके शासन की पुष्टि करते हैं उत्तराखंड में। कुषाणों को कुचलने में योद्धेयों ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। देखिए, उस समय चूँकि राजा एक दूसरे से संघर्षरत रहते थे, अपने राज्य के लिए, अपने अस्तित्व के लिए संघर्षरत रहते थे, तो इसी संघर्ष में कुषाणों को कुचलने में योद्धेयों ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई और योद्धेय विजयी रहे, जिससे कि कुषाणों का अंत हो गया। अगले पॉइंट की ओर चलते हैं। बाण वाला यज्ञ वेदिका का निर्माण तृतीय शताब्दी में सीलवर्मन नामक राजा ने कराया था। सीलवर्मन को कुछ विद्वान कुनिंद तो कुछ योद्धेय मानते हैं। देखिए, सभी ये इतिहास अधिकतर अनुमानों पर ही लिखा जाता है। पुरातात्विक अवशेष अवशेष और लिखित सामग्री जो भी उपलब्ध है उसके आ, उसके आधार पर इतिहास लिखा जाता है। तो यहाँ पर जो बाण बाण वाला यज्ञ वेदिका का निर्माण के बारे में चर्चा की गई है, जो बाण वाला यज्ञ वेदिका का निर्माण तृतीय शताब्दी में सीलवर्मन नामक राजा ने कराया था। सीलवर्मन को कुछ विद्वान कुनिंद तो कुछ योद्धे मानते हैं। जिस तरह योद्धेयों ने कुषाणों को कुचलने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, तो योद्धे भी एक राजवंश माना जाता है। तो जो ये सीलवर्मन है जिसने यज्ञ बाण वाला यज्ञ वेदिका का निर्माण तृतीय शताब्दी में कराया था, इसको कुछ विद्वान कुनिंद तो कुछ विद्वान योद्धे मानते हैं। आगे चलते हैं। अब है कीर्तिपुर राज्य। इस राज्य में, इस राज्य क्षेत्र में उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश तथा रोहिलखंड का उत्तरी भाग सम्मिलित था। इतिहासकारों का मानना है कि कीर्तिपुर राज्य के भी संस्थापक कुनिंद लोग ही थे। देखिए, कुनिंद लोग या कुनिंद लोग, ठीक है।
एक प्रथम राजनीतिक शक्ति है जिसने उत्तराखंड पर शासन किया। तो तो इस राज्य क्षेत्र में जो कीर्तिपुर राज्य है, इस राज्य क्षेत्र में उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, रोहिलखंड का उत्तरी भाग सम्मिलित था। इतिहासकारों का मानना है कि कीर्तिपुर राज्य के भी संस्थापक कुनिंद लोग ही थे। ठीक है अलग अलग कुनिंदों की अलग अलग जातियों ने अलग अलग शाखाओं ने अलग अलग क्षेत्रों पर राज्य किया, जिससे अलग अलग क्षेत्रों पर उन्होंने अलग अलग राज्यों की स्थापना की। तो इस तो इस बिंदु को लेते हुए ये कहा जा सकता है कि कीर्तिपुर राज्य क्षेत्र के संस्थापक भी कुनिंद लोग ही थे, जिसमें उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, रोहिलखंड का उत्तरी भाग सम्मिलित था। इतिहासकारों का मानना है कि कीर्तिपुर राज्य के भी संस्थापक कुनिंद लोग ही थे। आगे चलते हैं। अब देखिए, समुद्रगुप्त, जो कि गुप्त वंश के महान शासकों में जिनकी गणना की जाती है, तो समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति में कृतपुर राज्य को गुप्त साम्राज्य की उत्तरी सीमा पर स्थित एक अधीन राज्य बताया गया है। ठीक है, तो इससे प्रमाणित होता है कि जो कीर्तिपुर राज्य था वो भी, वो गुप्तों के अधीन भी रहा। ठीक है, तो गुप्त रा, गुप्त साम्राज्य के अधीन भी ये कीर्तिपुर राज्य रहा, जो कि उत्तराखंड का एक अंश है। तो समुद्रगुप्त, जो समुद्रगुप्त की जो प्रयाग प्रशस्ति है, उससे ये उस पर कीर्तिपुर राज्य को गुप्त साम्राज्य की उत्तरी सीमा पर स्थित एक अधीन राज्य बताया गया है समुद्रगुप्त की प्रयाग प्रशस्ति में। यहाँ समुद्र, ये समुद्रगुप्त की प्रयाग प्रशस्ति, ये समुद्रगुप्त की प्रयाग प्रशस्ति है। ठीक, प्रयाग प्रशस्ति समुद्रगुप्त। तो समुद्रगुप्त की प्रयाग प्रशस्ति में कीर्तिपुर राज्य को गुप्त साम्राज्य की उत्तरी सीमा पर स्थित एक अधीन राज्य बताया गया है। अब देखिए यहाँ जरा और नज़दीक से ये दिखाया गया है, जिसमें बहुत सारी चीज़ें अंकित हैं। ये आप देख सकते हैं, अनेक ये जो कि नज़र आ रही हैं। देखिए, तो इन्हीं जो ये अंकित भाषा है, इस पर जो लिखी गई भाषा है, इसी से ऐतिहासिक, ये एक ऐतिहासिक स्रोत का काम भी करता है और इसी से ऐतिहासिक तथ्यों का पता लगाया जाता है। उस समय के जो शासनकालीन समुद्रगुप्त की जो शासनकालीन परिस्थितियाँ थी, देशकाल वातावरण के बारे में जानकारी इससे प्राप्त की जाती है। इन अभिलेखों से है, इनकी भाषा को विद्वानों द्वारा पढ़ा गया है और इसके आधार पर ऐसे ऐतिहासिक तथ्यों का संकलन किया गया है। तो ये समुद्रगुप्त की प्रयाग प्रशस्ति है और ये नज़दीक से दिखाई गई है। ठीक है, प्रयाग प्रशस्ति, प्रयाग प्रशस्ति। ठीक है, तो समुद्रगुप्त की प्रयाग प्रशस्ति में कीर्तिपुर राज्य को गुप्त साम्राज्य के उत्तरी सीमा पर स्थित एक अधीन राज्य बताया गया है। आगे चलते हैं। अब देखिए, पांचवी सदी के उत्तरार्ध में नागों ने कीर्तिपुर के कुणिंद राजवंश की सत्ता समाप्त करके उत्तराखंड पर अधिकार कर लिया। छठी सदी के उत्तरार्ध में कन्नौज के मौखरी राजवंश ने नागों की सत्ता समाप्त कर उत्तराखंड पर अधिकार कर लिया। मौखरी वंश के अंतिम शासक ग्रहवर्मा की हत्या हो जाने के बाद मौखरी राज्य उसके बहनोई थानेश्वर नरेश हर्षवर्धन के अधीन हो गया। हर्षवर्धन द्वारा एक पर्वतीय राजकुमारी से विवाह का उल्लेख मिलता है। ठीक है, तो पांचवी सदी के उत्तरार्ध में पहले जो कुणिंद राजवंश था, पांचवी सदी के उत्तरार्ध में नाग नागवंश ने, नागों ने कीर्तिपुर के कुणिंद राजवंश की सत्ता को समाप्त कर दिया और कुणिंद राजवंश की सत्ता को समाप्त करके उत्तराखंड पर अधिकार कर लिया नागवंश ने। और छठी सदी के उत्तरार्ध में कन्नौज के मौखरी राजवंश ने नागों की सत्ता को समाप्त कर दिया और नागों की सत्ता को समाप्त करके उत्तराखंड पर अधिकार कर लिया। मौखरी वंश के अंतिम शासक ग्रहवर्मा की हत्या हो जाने के बाद मौखरी राज्य उसके बहनोई थानेश्वर नरेश हर्षवर्धन के अधीन हो गया। हर्षवर्धन द्वारा एक पर्वतीय राजकुमारी से विवाह का उल्लेख मिलता है। ठीक है, तो हर्षवर्धन एक केंद्रीय शक्ति के रूप में उभरे थे, जिन्होंने विभिन्न छोटे छोटे राज्यों को एक एकीकृत करके एक छत्र साम्राज्य की स्थापना की थी। पाँचवीं सदी में नागों ने कुलिंद राजवंश को समाप्त कर दी, करके उत्तराखंड पर अधिकार कर लिया और उसके बाद छठी सदी के उत्तरार्ध में कन्नौज के मौखरी राजवंश ने नागों की सत्ता को समाप्त करके उत्तराखंड पर अधिकार कर लिया। अब मौखरी वंश का जो अंतिम शासक था ग्रहवर्मा की हत्या हो गई। उसकी हत्या होने के बाद जो मौखरी राज्य था मौखरी राज्य, मौखरी राजा के जो बहनोई थानेश्वर नरेश हर्षवर्धन के अधीन हो गया। ठीक है, तो मौखरी जो मौखरी राज्य यानी उत्तराखंड राज्य, मौखरियों ने उत्तराखंड पर राज्य किया। जो उत्तराखंड राज्य था, ग्रहवर्मा की हत्या हो जाने के बाद थानेश्वर नरेश, उसके बहनोई थानेश्वर नरेश हर्षवर्धन के अधीन हो गया। ठीक है, यहाँ पर हर्षवर्धन द्वारा पर्वतीय राजकुमारी से विवाह का उल्लेख मिलता है और संभवतः वह मौखरी राजकुमारी ही रही होगी, क्योंकि यहाँ पर बहनोई शब्द का उल्लेख है कि ग्रहवर्मा की हत्या हो जाने के बाद मौखरी राज्य उसके बहनोई थानेश्वर नरेश हर्षवर्धन के अधीन हो गया है। इससे ये सिद्ध होता है कि हर्षवर्धन, थानेश्वर नरेश हर्षवर्धन ने पर्वतीय राजकुमारी यानी मौखरी राज्य की पर्वतीय राजकुमारी से विवाह किया था। आगे चलते हैं। अब यहाँ एक पॉइंट देखिए ध्यान से। बाणभट्ट के हर्षचरित में हर्षवर्धन के शासनकाल में उत्तराखंड भ्रमण पर आने वाले लोगों का वर्णन है। ठीक है, बाणभट्ट जो कि हर्ष का दरबारी कवि था, जिसने हर्षचरित हर्षचरित लिखी थी, जो कि बहुत महत्वपूर्ण ग्रंथ है, ऐतिहासिक ग्रंथ है। तो उसमें, उस ग्रंथ में हर्षवर्धन के शासनकाल में उत्तराखंड भ्रमण पर आने वाले लोगों का वर्णन किया गया है, जो कि बाणभट्ट ने किया है, जिससे भी काफ़ी ऐतिहासिक जानकारी प्राप्त होती है। अब हर्षकालीन चीनी यात्री, देखो हर्षवर्धन के काल में चीनी यात्री हुएन सांग भारत आया था। तो हर्षकालीन चीनी यात्री हुएन सांग हिमालय के पोलीहीमोपुलो, जो कि एक चाइनीज भाषा है, एक चीनी भाषा ऐसी बोली जाती है, पोलीहीमोपुलो ब्रह्मपुर राज्य, जिसे, जिसे ब्रह्मपुर राज्य को उसने पोलीहीमोपुलो कहा है, ब्रह्मपुर राज्य में गया था, जो कि बौद्ध धर्म के लिए प्रसिद्ध था। <clears throat> तो हर्षकालीन चीनी यात्री हुएन सांग हिमालय के पोलीहिमोपुलो ब्रह्म, या जो कि ब्रह्मपुर राज्य में गया था, जो कि बौद्ध धर्म के लिए प्रसिद्ध था और हर्ष के अधीन था। उसने यहाँ पर पाँच बौद्ध विहार होने का उल्लेख किया है। ठीक है, तो हर्षकालीन जो चीनी यात्री था, जो हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया था चीनी यात्री हुएनसांग, जो कि हिमालय के पोलीहिमोपुलो, जिसे ब्रह्मपुर राज्य नाम से जाना जाता था, मैं गया था, जो कि बौद्ध धर्म के के लिए प्रसिद्ध था और हर्ष के अधीन था। उसने यहाँ पर पाँच बौद्ध विहार होने का उल्लेख किया है। यानी जो हिमालय आ रहा है, जो हिमालय हिमालय के ब्रह्मपुर नामक राज्य में गया था, जो कि उत्तराखंड का ही एक भाग है। तो इससे ये सिद्ध होता है कि हुएनसांग उत्तराखंड भी आया था और उसने यहाँ उस समय उत्तराखंड बौद्ध, उत्तराखंड में ब्रह्मपुर बौद्ध शिक्षा का प्रमुख केंद्र रहा होगा, जहाँ उसने वर्णन किया है कि पाँच बौद्ध विहार हो, पाँच बौद्ध विहार थे। तो हुएनसांग ने यहाँ पाँच बौद्ध विहार बौद्ध विहार होने का उल्लेख किया है, कहाँ? ब्रह्मपुर में, जो कि प्रमाणित करता है कि उत्तराखंड का हिमालयी भाग, अन्य भाग हर्ष के अधीन थे और जब हुएनसांग भारत आया तो वो इस भाग का उत्तराखंड भ्रमण पर भी आया था, जिसका वर्णन उसने अपनी रचनाओं में किया है। और पॉलीहिमोपुलो जिसे ब्रह्मपुर नाम से सुशोभित किया गया है, वहाँ जो बौद्ध धर्म के लिए प्रसिद्ध था, यहाँ हुएनसांग गया था और हुएनसांग जो कि हर्ष के अधीन भी था और हर हुएनसांग ने यहाँ पाँच बौद्ध विहार होने का उल्लेख किया है। देखिए, ये एक मूर्ति है जो कि काशीपुर में खुदाई के दौरान मिली है। ये विष्णु त्रिविक्रम की मूर्ति है, ठीक है, विष्णु त्रिविक्रम, विष्णु त्रिविक्रम, और एक काशीपुर से खुदाई में मिली है, काशीपुर गोविसाण, काशीपुर से खुदाई में प्राप्त, खुदाई में प्राप्त, जो कि मूर्ति पूजा के अस्तित्व को प्रमाणित करती है। आगे चलते हैं। देखिए, अंग्रेज इतिहासकार कनिंघम आधुनिक गढ़वाल और कुमाऊं वाले संपूर्ण भूभाग को ब्रह्मपुर मानते हैं। देखिए, जो अंग्रेज इतिहासकार कनिंघम हैं, उन्होंने आधुनिक गढ़वाल और कुमाऊं वाले संपूर्ण भूभाग को ब्रह्मपुर माना है, जो कि प्रारंभिक काल में ब्रह्म ब्रह्मपुर नाम से जाना जाता होगा। तो कनिंघम कुमाऊं, आधुनिक गढ़वाल और कुमाऊं के संपूर्ण भूभाग को ब्रह्मपुर मानते हैं। हरिद्वार के बारे में ह्वेनसांग लिखता है कि भागीरथी नदी के किनारे हरिद्वार नामक नगर है, जो लगभग 20 ली चीनी माप के घेरे में है। देखिए, 20 ली एक चीनी माप है, ठीक है, तो 20 ली चीनी माप के घेरे में है। तो ह्वेनसांग ने इसका वर्णन भी किया है, जो कि हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया था, तो उस दौरान वह हरिद्वार भी गया था। तो उसने अपनी रचनाओं में लिखा है कि भागीरथी नदी के किनारे हरिद्वार नामक नगर है, जो कि लगभग 20 ली चीनी माप के घेरे में है। तो इससे ये प्रमाणित होता है कि हर्षवर्धन का राज्य हरिद्वार, पूरे उत्तराखंड में हरिद्वार भी इसके राज्य में शामिल था, जहाँ ह्वेनसांग चीनी यात्री जो था, जो हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया था, वह गया था और उसने अपनी रचनाओं में लिखा है कि भागीरथी नदी के किनारे हरिद्वार नामक नगर है, जो लगभग 20 ली चीनी माप के घेरे में है। आगे चलते हैं। हर्ष की मृत्यु के बाद उत्तराखंड में छोटे-छोटे कई राज्य स्थापित हो गए। सैन्य शक्ति के अभाव में इन दुर्बल राजाओं ने सुरक्षा के लिए छोटे-छोटे गढ़ों का, गढ़ हैं, गढ़ों का निर्माण कर लिया। इन छोटे-छोटे राज्यों में ब्रह्मपुर, शत्रुघ्न और गोविषाण और गोविषाण जो काशीपुर में है, साम्राज्य मुख्य थे, जिनमें सबसे महत्वपूर्ण ब्रह्मपुर राज्य था। देखिए, जो हर्ष की, देखो हर्ष एक केंद्रीय शक्ति के रूप में था, तो हर्ष की मृत्यु के बाद, हर्ष की मृत्यु के बाद उत्तराखंड में कई छोटे-छोटे राज्य स्थापित हो गए और सैन्य शक्ति का इन, इन अपने सैन्य शक्ति का इनके पास अभाव था, तो अपने राज्य की सुरक्षा के लिए इन्होंने छोटे-छोटे गढ़ों का या किलों का, गढ़ या किला, किलों का या गढ़ों का निर्माण किया, कर लिया। इन छोटे-छोटे राज्यों में ब्रह्मपुर, शत्रुघ्न और गोविषाण साम्राज्य मुख्य थे, जिनमें सबसे महत्वपूर्ण ब्रह्मपुर राज्य था, ठीक है, जिसके बारे में कनिंघम चर्चा करते हैं। तो सबसे महत्वपूर्ण ब्रह्मपुर राज्य था, जिसके बारे में कनिंघम कुमाऊं और गढ़वाल का हिस्सा इसे मानते हैं ब्रह्मपुर को, जो ये सबसे प्रमुख, सबसे महत्वपूर्ण राज्य था जब छोटे-छोटे राज्यों की स्थापना हर्ष की मृत्यु के बाद हो गई। छठी शताब्दी में ब्रह्मपुर में पौरवों का शासन था। इस वंश के प्रमुख शासकों में विष्णुवर्मन प्रथम, वृषवर्मन, अग्निवर्मन, द्युतिवर्मन तथा विष्णुवर्मन द्वितीय का नाम आता है। इस विघटन काल में उत्तराखंड पर कई बार आक्रमण भी हुए। चौहान नरेश विग्रह विग्रहराज ने आक्रमण कर दक्षिणी उत्तराखंड पर तथा तोमर राज्य राजाओं ने पूर्वी उत्तराखंड के कुछ भागों पर अधिकार कर लिया। देखिए, जब केंद्रीय सत्ता कमज़ोर हो जाती है तो उसके बाद कई छोटे-छोटे राज्यों का निर्माण यहाँ होने लगा उत्तराखंड में। तो वे राज्य सैनिक सैनिक शक्ति के क्षेत्र में कमज़ोर थे, तो इसी का फ़ायदा उठाकर बाहरी शक्तियों ने उत्तराखंड पर आक्रमण किया और कई क्षेत्रों पर अधिकार कर लिया। तो छठी शताब्दी में ब्रह्मपुर में पौरवों का शासन था। इस वंश के प्रमुख शासकों में विष्णुवर्मन प्रथम, वृषवर्मन, अग्निवर्मन तथा द्युतिवर्मन तथा विष्णुवर्मन द्वितीय का नाम आता है। तो ये ब्रह्मपुर की बात हो रही है जो उस समय सबसे महत्वपूर्ण राज्य था। और उसके बाद इस विघटन काल में, देखिए विघटन जब हो रहा था केंद्रीय शक्ति के कमजोर पड़ जाने के कारण, विघटन काल में उत्तराखंड पर कई बार बाह्य आक्रमण हुए। चौहान नरेश विग्रहराज ने आक्रमण करके दक्षिणी उत्तराखंड पर, तोमर राजाओं ने पूर्वी उत्तराखंड के कुछ भागों पर अधिकार कर लिया था। तो ये चौहान नरेश विग्रहराज ने दक्षिणी उत्तराखंड पर तथा तोमर राजाओं ने पूर्वी उत्तराखंड के कुछ भागों पर अधिकार कर लिया था। ठीक है, आगे चलते हैं। देखिए अभी ये बार बार गोविषाण गोविषाण शब्द आ रहा है जो काशीपुर में स्थित है, जो कि एक काफ़ी ऐतिहासिक क्षेत्र है। तो ये गोविषाण का टीला है, ठीक, गोविषाण का टीला जो कि एक ऐतिहासिक स्थल है, गोविषाण का टीला।
काशीपुर, जो कि काशीपुर जनपद में स्थित है, गोविषाण। तो ये भी एक काफ़ी ऐतिहासिक रूप से महत्वपूर्ण स्थल है। यहाँ से कई सारे महत्वपूर्ण ऐतिहासिक स्रोत यहाँ से प्राप्त हुए हैं और ऐतिहासिक अवशेष और ऐतिहासिक सामग्री, अभिलेख वगैरह यहाँ से प्राप्त हुए हैं, जो कि उत्तराखंड के इतिहास को लिखने में मदद करते हैं। गोविषाण का टीला काशीपुर। देखिए, ये गोविषाण को के पश्च भाग से लिया गया एक दृश्य है, जिसमें वर्तमान में इस इसे काफ़ी इसका जीर्णोद्धार कराया गया है और यहाँ कुछ पौधारोपण किया गया है। ये भी गोविषाण का ही दृश्य है। गोविषाण गोविषाण काशीपुर। ध्यान दीजिएगा, गोविषाण काशीपुर जनपद में स्थित है और एक ऐतिहासिक स्थल है। यहाँ से कई ऐतिहासिक स्रोत और अवशेष, ऐतिहासिक अवशेष प्राप्त हुए हैं, जो कि इतिहास को लिखने में सहायक हैं। आगे चलते हैं। तो ये सब आ, ये मैंने आज आपको उत्तराखंड के ऐतिहासिक काल में की जानकारी दी, प्रारंभिक जानकारी दी। आगे अभी ये शुरुआत है, इसमें और कई खंड इसमें जुड़ेंगे। तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका। हम इसको एक बार रिवीजन कर लेते हैं। ये देखिए गोविषाण, और यहाँ देखिए उत्तराखंड का इतिहास, ऐतिहासिक काल, कुनिंद शासक, कुनिंद प्रथम राजनीतिक शक्ति, ठीक, प्रथम राजनीतिक शक्ति, प्रथम राजनीतिक शक्ति शक्ति, ठीक। और तीसरी चौथी शताब्दी तक इनका शासन रहा। और देहरादून के पास यमुना टोंस नदियों के पास स्थित कालसी अभिलेख में, अशोककालीन कालसी अभिलेख में यहाँ के निवासियों के लिए पुलिंद और क्षेत्र के लिए अपरांत शब्द प्रयोग किया गया है, जो कि सिद्ध करते हैं, जिससे अनुमान लगाया जाता है कि कुनिंद लोग मौर्यों के अधीन थे। कुनिंद वंश का सबसे सबसे शक्तिशाली शासक था अमोघ भूति। उसकी रजत मुद्रा मुद्राएँ काफ़ी लंबे क्षेत्र लंबे क्षेत्र से मिल प्राप्त हुई हैं। ब्यास नदी से लेकर अलकनंदा दक्षिण में सुनेत बेहद तक प्राप्त हुई हैं, जिसमें इसमें प्राकृत और भाषा में राज्ञ कुनिंदस अमोघ भूतिस या महरजस अंकित है।
और अमोघ भूतिक प्रथम सदी ईस्वी में अमोघ भूतिक की मृत्यु के बाद शकों ने इस क्षेत्र पर अधिकार कर लिया, मैदान इसके मैदानी क्षेत्र पर अधिकार कर लिया। कुमाऊं क्षेत्र में शक संवत का प्रचलन और सूर्य मंदिरों का के अस्तित्व से शकों के राज्य की पुष्टि होती है। अल्मोड़ा से प्राप्त कुनिंद मुद्राओं पर आसेक, गोमूत्र, हरदत्त, शिवदत्त आदि राजाओं के नाम अंकित हैं। ये सूर्य मंदिर है, कटारमल का सूर्य मंदिर जो कि कोसी में स्थित है, जो कि शकों के अस्तित्व की पुष्टि करता है और शकों के राज्य के भव्यता को दर्शाता है। ये एक ऐतिहासिक स्थल है, कटारमल का सूर्य मंदिर कोसी। ये ये भी कटारमल का सूर्य मंदिर जो कि अग्रभाग से लिया गया है। ये कुषाणकालीन अवशेष हैं जो कि ऋषिकेश से प्राप्त हुए हैं। और शकों के बाद कुषाण का, कुषाणों का राज्य हुआ और कुषाणों ने यहाँ उत्तराखंड पर राज्य कर लिया। वीरभद्र, ऋषिकेश, मोरध्वज, कोटद्वार और गोविषाण काशीपुर से पर्याप्त मात्रा में कुषाणकालीन अवशेष प्राप्त हुए हैं। कुषाणों के पतन के बाद नए राजवंश गोविषाण, काशीपुर, कालसी, लाखामंडल में स्थापित हुए और साथ ही कुणिंद भी कुछ क्षेत्रों पर शासन करते रहे। कुणिंदों के समकालीन योग्य शासकों की मुद्राएँ जौनसार, भाबर, देहरादून, कालो डोंडा, पौड़ी आदि से मिली हैं, जो उनके शासन की पुष्टि करती हैं। कुषाणों को कुचलने में योद्धेयों ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। बाणवाला यज्ञ के वेदिका का निर्माण तृतीय शताब्दी में सील वर्मन नामक राजा ने कराया था। सील वर्मन को कुछ विद्वान कुनिंद तो कुछ विद्वान योद्धेय मानते हैं। कर्तपुर राज्य, इस राज्य क्षेत्र में उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, रोहिलखंड का उत्तरी भाग सम्मिलित था। इतिहासकारों का मानना है कि कर्तपुर राज्य के भी संस्थापक कुनिंद लोग ही थे। ये देखिए, ये समुद्रगुप्त की प्रयाग प्रशस्ति का दृश्य है। इसमें जो गुप्त साम, इसमें समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति में कर्तपुर राज्य को गुप्त साम्राज्य की उत्तरी सीमा पर स्थित एक अधीन राज्य के रूप में बताया गया है। ठीक है, तो कर्तपुर राज्य को उत्तराखंड में स्थित था। उत्तराखंड का राज्य जो कि समुद्रगुप्त के अधीन बताया गया है। यहाँ ये, ये समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति में इसका वर्णन है। उसके बाद पांचवीं सदी में नागों ने कर्तपुर के कुणिंद राजवंश की सत्ता को समाप्त कर उत्तराखंड पर अधिकार कर लिया। छठी शताब्दी के उत्तरार्ध में कन्नौज के मौखरी ने नागों की सत्ता को समाप्त कर उत्तराखंड पर अधिकार कर लिया और मौखरी वंश के अंतिम शासक ग्रहवर्मा की हत्या हो जाने के बाद जो मौखरी राज्य राज्य बहनोई थानेश्वर नरेश हर्षवर्धन के अधीन हो गया। जो मौखरी राज्य का बहनोई था थानेश्वर नरेश हर्षवर्धन, उसके अधीन यह मौखरी राज्य जो कि उत्तराखंड उत्तराखंड का भाग था, वह हर्षवर्धन के अधीन हो गया। हर्षवर्धन द्वारा पर्वतीय राजकुमारी से विवाह का उल्लेख मिलता है, जो कि जो कि मौखरी राज्य की राजकुमारी रही होगी। बाणभट्ट के हर्षचरित में हर्षवर्धन के शासनकाल के में उत्तराखंड पर आने वाले लोगों का वर्णन है। जो बाणभट्ट हर्षचरित द्वारा लिखी गई है, उसमें हर्षवर्धन के शासनकाल में उत्तराखंड भ्रमण पर आने वाले लोगों का वर्णन है। और हर्षकालीन चीनी यात्री हुएनसांग, जो कि हर्षवर्धन के काल में आया था, वह हिमालय के पोलीमो पुलो या ब्रह्मपुर राज्य में गया था, जो कि बौद्ध धर्म के लिए प्रसिद्ध था। हर्ष के और हर्ष के अधीन था। उसने यहाँ पर पांच बौद्ध विहार बौद्ध विहार होने का उल्लेख किया है। विष्णु त्रिविक्रम की यह काशीपुर से की खुदाई में प्राप्त मूर्ति है। आगे चलते हैं। देखिए, अंग्रेज इतिहासकार कनिंघम ने आधुनिक गढ़वाल और कुमाऊं वाले संपूर्ण भूभाग को ब्रह्मपुर माना है। हुएनसांग जो लिखता है भागीरथी और हरिद्वार के बारे में लिखता है, जो कि हुएनसांग हरिद्वार के हरिद्वार भी गया था और हरिद्वार के बारे में लिखता है कि भागीरथी नदी के भागीरथी नदी के किनारे हरिद्वार नामक नगर है, जो कि लगभग 20 ली चीनी माप के घेरे में है। हर्षवर्धन की मृत्यु के बाद उत्तराखंड में कई छोटे छोटे राज्य स्थापित हो गए। सैन्य शक्ति के अभाव में इन दुर्बल राजाओं ने अपनी सुरक्षा के लिए छोटे छोटे गढ़ या किलों का निर्माण कर लिया। इन छोटे छोटे राज्यों में ब्रह्मपुर, शत्रुघ्न और गोविषाण साम्राज्य प्रमुख थे। इनमें सबसे महत्वपूर्ण ब्रह्मपुर राज्य था। छठी शताब्दी में ब्रह्मपुर में पौरवों का शासन हो गया। इस वंश के प्रमुख शासकों में विष्णुवर्मन प्रथम, वृषवर्मन, अग्निवर्मन, द्वितीयवर्मन तथा विष्णुवर्मन द्वितीय का नाम आता है। इस विघटन काल में उत्तराखंड पर कई बार आक्रमण हुए। चौहान नरेश विग्रहराज ने आक्रमण कर दक्षिणी उत्तराखंड पर तथा तोमर राजाओं ने पूर्वी उत्तराखंड के कुछ भागों पर अधिकार कर लिया। ये गोविषाण गोविषाण का टीला है, जो कि ऐतिहासिक दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है, जो कि काशीपुर जनपद में स्थित है। ये गोविषाण को पश्चिम भाग से दिखाया गया है, जो कि ऐतिहासिक दृष्टि से उत्तराखंड के ऐतिहासिक दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है, जो कि काशीपुर जनपद में स्थित है। यहाँ से काफ़ी ऐतिहासिक सामग्री, अभिलेख वगैरह प्राप्त हुए हैं। तो बाकी की जानकारी मैं आपको अगले वीडियो में दूंगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि मैं जो भी नया वीडियो अपलोड करूं वो आप तक तुरंत शीघ्रता से पहुंचे। और अभी मेरे आगे आने वाले वीडियो पर आप फोकस रखिएगा, मैं आगे और भी सब्जेक्ट्स पर काफ़ी अच्छे अच्छे वीडियो आपको बना के दूंगा, जिसमें मैं काफ़ी सहायक सामग्रियों का इस्तेमाल भी कर रहा हूं, जिससे कि आप वो वीडियो आपके लिए रुचिकर बने, जानकारी जो ज्ञानवर्धक के साथ साथ रुचिकर भी आप लोगों के लिए बने। तो अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बाकी की जानकारी मैं आपको अगले वीडियो में दूंगा। तब तक के लिए नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।